Hello everyone, welcome to my channel Abhay Shukla tech. Students, अगर आपने अभी तक अपना resume नहीं बनाया है, अपना CV नहीं बनाया है, या फिर आपको नहीं पता कि resume कैसे बनाते हैं, या फिर आपको इसके फॉर्मेट की कोई भी नॉलेज नहीं है, तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी वेबसाइट लेकर आया हूं जो आपका resume मात्र एक मिनट में, वो भी बिल्कुल फ्री में बना देगी और आप उसको डाउनलोड कर यूज कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, इसकी खास बात यह है कि इसमें छह तरह के फॉर्मेट भी अवेलेबल हैं। आपको इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी मेहनत नहीं करनी है, आपको फॉर्मेट सेलेक्ट करना है और अपनी कुछ डिटेल्स यहाँ पर फिल करनी होंगी। देख सकते हैं यहाँ पर छह तरह के फॉर्मेट हैं, सभी वैलिड फॉर्मेट हैं। इसमें आपको कोई भी फॉर्मेट पसंद आता है वो आपकी पसंद पर डिपेंड करता है, तो आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको वेबसाइट के बारे में बता दे रहा हूँ। देखिए, वेबसाइट का नाम है W W W dot Rozgar result dot com और यहाँ पर देखिए ऊपर लिखा हुआ है resume CV free online maker 2021। इसका नोटिफिकेशन अभी अभी आया था, तो मैं अभी 15 मिनट बाद ही ये वीडियो बनाकर अपलोड कर रहा हूँ। इसके बाद देखिए मैं इसकी इस वेबसाइट की लिंक डायरेक्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे, डायरेक्ट इस पेज पर आ जाएंगे। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, स्क्रॉल करना है। इसके बाद फिल दी फॉर्म लिखा है, तो आपको सबसे पहले टाइप में resume क्लिक कर देना है। resume में आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद अपना नेम डालना है, एड्रेस डालना है, मोबाइल नंबर एंटर करना है, ईमेल आईडी अपनी एंटर करना है। जो मोबाइल नंबर ईमेल आईडी आप यूज कर रहे हो वही एंटर करें। डेट ऑफ बर्थ आपको एंटर करना है जो आपके हाई स्कूल पे हो। फादर्स नेम, मदर्स नेम, इसके बाद नेशनलिटी इंडियन, और फिर इसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है। इसके बाद लैंग्वेज नोन, आप हिंदी इंग्लिश कई लैंग्वेज डाल सकते हैं। हॉबीज आपको चूज करनी है, हॉबीज एंटर करना है। इसके बाद कैरियर ऑब्जेक्ट, यहाँ पर देखिए आपको पूरा रीड कर लेना है कि किसमें आपको किसी एक में ही आप क्लिक कर सकते हैं। तो जो भी आपसे मैच, आपकी पर्सनालिटी से, आपकी लाइफ से मैच करे, वही कैरियर ऑब्जेक्ट आपको चूज करना है। अगर आपको इनमें से कोई भी पसंद नहीं आ रहे हैं तो आपको यहाँ पर राइट कर देना है। जो भी आपका कैरियर ऑब्जेक्ट है आप यहाँ पर लिख भी सकते हैं। इसके बाद एकेडमिक क्वालिफिकेशन में एग्जाम, बोर्ड या यूनिवर्सिटी का name, passing year, marks percentage में डिवीजन क्या है आपका, ये ऐड करना होगा। इसके बाद प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आपका बीटेक है या फिर कोई और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है तो एग्जाम, बोर्ड या university name, passing year, percentage और डिवीजन यहाँ पर भी ऐड करना है। अगर आप aktu से हैं और आपका परसेंटेज नहीं सी जी पी ए या एस जी पी ए आता है तो आपको उसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेना है। कैसे कन्वर्ट करना है, Instagram में मुझे मैसेज करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन मीन्स अगर आपका ट्रिपल सी है या फिर कुछ और एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है, एम टेक है, तो उसको भी ऐड में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा।
फिर इसके बाद वर्क एक्सपीरियंस, अगर आपका किसी भी प्रकार का कोई वर्क वर्क एक्सपीरियंस है तो आप इसको भी मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद फ़ोटो, आपको अपनी एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करनी होगी। इसके बाद एंटर कैप्चर टेक्स्ट, यहाँ पर जो भी टेक्स्ट लिखा है इसको यहाँ पर एंटर करना होगा। और फिर यहाँ पर आपको फॉर्मेट चूज करना होगा कि resume C V one two three जो भी आपको फॉर्मेट पसंद है उसको आपको चूज कर लेना है। भी जिस भी आप resume में चूज करेंगे, अभी देखिए अभी चूज कर रहे हैं तो यहाँ पर डिटेल फिल करने के लिए बोल रहा है। जैसे ही आप चूज कर लेंगे आपका resume रेडी हो जाएगा विद इन वन मिनट। थोड़ा सा प्रोसेस होगा और रेडी हो जाएगा। इसके बाद आप उस resume को डाउनलोड कर सकते हैं। तो, तो आप जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अगर आपने अभी तक resume नहीं बनाया है तो जल्द से बना लें। और अगर आपने बनाया है फॉर्मेट सही नहीं है तो आप इस पर एक बार फिर से डिटेल फिल कर दें, क्योंकि ये फॉर्मेट हर जगह वैलिड होगा। फिर से फिल करके अपना एक मिनट आपका समय जाएगा, एक मिनट कन्वर्ट होने में और एक मिनट डेटा आपका फिल करने में, तो आपका दो से तीन मिनट जाएगा। आपका बहुत ही अच्छा शानदार resume, अट्रैक्टिव resume रेडी हो जाएगा और आप डाउनलोड कर हर जगह उसको मेंशन कर पाएंगे। और आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई भी डाउट है तो Instagram में मुझे मैसेज करें, मैं उसका तुरंत रिप्लाई दूंगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं resume बनाकर दिखाऊंगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Wish you all the best, keep watching and subscribe the channel for more videos. Thank you.